Assalamu alaikum students. I hope you all are fine. Today we are going to study numericals of chapter number 2. Last lecture में मैंने आपको numericals करवाए थे 2.1, 2.2 एंड 2.3। अगर आपने वो lecture नहीं लिया तो आप अभी इससे पहले ज़रूर जाके लीजिए या इसके बाद जाके लीजिएगा। उसके अंदर मैंने आपको टिप्स बताए थे numerical प्रॉब्लम्स को ईज़िली सॉल्व करने के लिए। उसका लिंक मैंने इसकी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप जाके उस lecture को भी ज़रूर सुनिएगा। एंड आज मैं आपको numericals फर्दर आगे करवाऊंगी 2.4, 2.5, 2.6 एंड 2.8। 2.4 एंड 2.8 एक जैसे हैं, तो सबसे पहले मैं आपको करवाती हूँ 2.5 एंड 2.6। और पूरा lecture लाजमी सुनिएगा। इसके अंदर मैं आपको टिप्स बताते जाऊँगी साथ साथ numericals को याद करने के लिए, उनको मतलब मेमोराइज़ करने के लिए, ताकि आपको वो भूले ना, ठीक है। तो पूरा lecture आपने लाजमी सुनना है। एंड अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप नए चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मेरे लेक्चर्स आसानी से मिल जाएं। तो शुरू करते हैं। अच्छा, तो my dear students, हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले numerical नंबर 2.6। इंतहाई easy numerical, बहुत easy. आप कहेंगे क्या बच्चों वाला numerical था ये। A train starts from rest. लो जी, पहले उन्होंने पहली लाइन में बता दिया कि रेस्ट पे, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी कितनी हुई, zero, with an acceleration of 0.5 metre per second square. Acceleration आ गई हमारे पास 0.5 metre per second square. Find its speed in kilometre per hour when it has moved through 100 metre. And पर उन्होंने हमें बता दिया distance, that is 100 metre. Find क्या करना है, स्पीड। अब यहाँ देखें गिवन क्या क्या है। पहली लाइन में उन्होंने बता दिया रेस्ट, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी इज 0। एक्सेलरेशन बता दी उन्होंने हमें ये, ठीक है, ये आ गया हमारे पास एक्सेलरेशन, ये आ गया हमारे पास 100 मीटर डिस्टेंस। फाइंड क्या करना है, स्पीड। अब कौन सी स्पीड कह रहे हैं, इनिशियल वेलोसिटी तो हमें गिवन है। फाइंड क्या करना है फिर हमें, फाइनल वेलोसिटी, वो भी किस में फाइंड करनी है, किलोमीटर पर, किलोमीटर पर आवर। यानी कि पहले हम उसको आंसर लाएंगे in metre per second and then हमने कन्वर्ट कर देना है किलोमीटर पर आवर। ये मैंने पिछले lecture में एक्सप्लेन किया था, अगर आपने वो lecture नहीं लिया तो जाके पहले सुन लीजिएगा। मैंने उसके अंदर आपको बताया था कि आपकी बुक के अंदर एक टेबल ड्रॉ हुआ हुआ है कन्वर्जन्स का, जिसके अंदर ये बताया गया है कि मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कैसे कन्वर्ट करते हैं और किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो आप वहाँ से जाके इसको याद कर लीजिएगा ताकि आपको numericals में प्रॉब्लम ना हो। अब देखते हैं, यही हमने लिख दिया, तीन चीज़ें गिवन थी, तीनों हमने गिवन डाटा में लिख दी। Initial velocity is equals to 0, acceleration is equals to 0.5 metre per second square and distance S is equals to 100 metre. Find क्या करना है, फाइनल वेलोसिटी।
सॉल्यूशन। हम यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला यूज़ कर रहे हैं? थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। अगर आपको याद हो हमने third equation of motion study की थी, वो क्या थी? Two A S is equals to V F square minus V I square. Acceleration क्या थी? 0.5, distance 100, V F find करना है, वी आई हमारे पास 0, 2 को 0.5 से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आ जाएगा 1, एंड 1 को 100 से करेंगे तो आ जाएगा 100, एंड वी एफ स्क्वायर वैसे ही आ जाएगा, एंड 0 का स्क्वायर 0। तो यहाँ आ गया हमारे पास 100 वी एफ स्क्वायर। ठीक है, इनको सॉल्व किया, ये हमारे पास 0 ही आंसर आ जाएगा। तो एनीथिंग, अ, कुछ किसी भी चीज़ को अगर हम 0 से माइनस से ऐड करें तो आंसर वही आता है। ठीक है, 0 का मतलब कोई असर नहीं है। अब हमने ये जो स्क्वायर है हमने फाइंड क्या करना है, वी एफ, और यहाँ पर क्या है, वी एफ स्क्वायर। तो हमने इस स्क्वायर को ख़त्म करके किस में लेकर आना है, वी एफ। ये कब होगा, जब हम दोनों साइड पे क्या लेंगे, स्क्वायर रूट। तो हम दोनों साइड पे ले लेंगे square root, taking square root on both sides. 100 के ऊपर ले लेंगे और वी एफ स्क्वायर के ऊपर ले लेंगे। अब यहाँ पे ये जो है स्क्वायर कट जाएगा हमारा इससे स्क्वायर रूट से, और ये आ जाएगा 10 का स्क्वायर जो होता है वो 100 होता है, तो हमने 100 को इस फॉर्म में लिख दिया 10 का स्क्वायर। या आप इसको सिंपल कैलकुलेटर पे सॉल्व कर लें तो सिंपल डायरेक्ट आंसर आ जाएगा 10। ये स्क्वायर इस अंडर रूट से गया, आंसर हमारे पास एंड पे क्या आया 10। और इसको मैंने आपको लास्ट lecture में बताया था कि यूनिट आपने लाजमी लिखना है। एंड एंड पे हमारे पास आंसर आ गया V F is equals to 10 metre per second. Unit नहीं लिखेंगे तो मार्क्स कटेंगे, मैंने लास्ट lecture में भी बताया था आपको, यूनिट आपने लिखना नहीं भूलना। ठीक है, ये हमारा हो गया numerical नंबर 2.6। अब आ जाएं numerical नंबर 2.5 पे। इसको ज़रा सा गौर से समझ लीजिएगा, वैसे ये भी बहुत easy है अगर एक दफ़ा आप इसको समझ लें स्टार्टिंग में कि वो पूछ क्या रहे हैं। ठीक है, थोड़ा सा लंबा है तो स्टूडेंट्स को अक्सर लगता है कि लंबा सा ज़रा मुश्किल होगा, लेकिन अगर आप इसको सही से समझ लेंगे स्टार्टिंग उसकी स्टेटमेंट तो ये भी बहुत easy है, इंतहाई easy. तो इसको भी स्टार्ट करते हैं। A car moves with uniform velocity of 40 meter per second for 5 seconds. एक, एक गाड़ी है, ठीक है, बिल्कुल पहले इसको पूरा पढ़ लेते हैं फिर आपको समझाती हूँ। It comes to rest in the next 10 seconds with uniform deceleration. Deceleration हमने पढ़ा था, negative of acceleration is called deceleration. Find क्या करना है? फाइंड डिसेलरेशन पहली चीज़। दूसरा क्या फाइंड करना है? Total distance travelled by the car. अब एक गाड़ी है, ये गाड़ी ड्रॉ करने की कोशिश कर लेते हैं, बनी है नहीं वैसे, ये टायर्स बना दिए इसके, और ये बन गई हमारे पास एक गाड़ी। ठीक है, फ़र्ज कर लें गाड़ी है। ये पहले 5 सेकंड्स के लिए पहले 5 सेकेंड्स के लिए मूव कर रही है with the velocity 40 metre per second, ठीक है। अगली लाइन अब क्या है, it comes to rest in the next 10 seconds with uniform deceleration. अब ये यूनिफॉर्म डिसेलरेशन कब है? नेक्स्ट 10 सेकेंड्स में, और नेक्स्ट 10 सेकेंड्स में इसकी वेलोसिटी कितनी है? इसने क्या है रेस्ट, यानी कि एक मिनट, इसने यहाँ पे कहा है रेस्ट, यानी कि यहाँ पे इसकी वेलोसिटी कितनी हुई? 0। अब यहाँ से नेक्स्ट 10 सेकेंड्स का देखते हैं। नेक्स्ट 10 सेकेंड्स ये मूव कर रही है with the velocity of 0 metre per second. 0 कैसे हमें पता चला? क्योंकि उन्होंने हमें यहाँ कहा है कि वो रेस्ट पे है। अब दोबारा मैं स्टेटमेंट पढ़ रही हूँ। A car moves with uniform velocity of 40 metre per second for 5 seconds. एक गाड़ी है, वो पहले 5 सेकेंड्स के लिए कितनी वेलोसिटी से मूव कर रही है? 40 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। It comes to rest in the next 10 seconds with uniform deceleration. अगले 10 सेकेंड्स में ये रेस्ट पे आ जाती है, यानी कि वेलोसिटी कितनी होगी रेस्ट पे? 0 मीटर पर सेकेंड। अब फाइंड क्या करना है? Find deceleration and total distance travel by the car. ये समझ आ गया। अब एक मिनट, हाँ, given data, initial velocity 40 metre per second, final velocity 0। हाँ, मतलब देखें ना, पहले वो, अ, 40 मीटर पर सेकेंड से जा रही थी और बाद में 0 पे आ गई, ठीक है। टी वन एंड टी टू, आप इसको सिंपल टी लिख लें। जब पहले वो 5 सेकेंड्स, दो टाइम्स का जिक्र किया गया है, 5 सेकेंड और 10 सेकेंड्स। फाइंड क्या करना है? डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस एस और डिसेलरेशन यानी कि एक्सेलरेशन ई ए। सबसे पहले हम एक्सेलरेशन फाइंड कर लेते हैं, सॉरी डिसेलरेशन। इसका हम फार्मूला यूज़ करेंगे वो एक्सेलरेशन वाला जो हमने यूज़ किया था, या फिर इसके अंदर आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, अ, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, वो है V F is equals to V I plus A T, ठीक है। उसको भी अगर आप खाली एक्सेलरेशन उसके अंदर से निकालेंगे तो एट द एंड यही आंसर बच जाएगा, A is equals to V F minus V I over T, ठीक है। ये फार्मूला एक्सेलरेशन का। वी एफ है 0 माइनस वी आई है 40, टाइम है 10। अच्छा, अब यहाँ पर आप स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होता है कि टाइम कैसे, मतलब यहाँ पर 10 सेकंड क्यों यूज़ किया, यहाँ पर 5 सेकंड भी यूज़ कर सकते थे हम, टाइम तो 2 गिवन है ना हमारे पास। हमने फाइंड करना है डिसेलरेशन, और गाड़ी डिसेलरेशन में कब थी? पहले 5 सेकंड्स में नहीं, अगले 10 सेकंड में वो डिसेलरेशन से मूव कर रही थी, ठीक है ना। ये लाइन अगर आप पढ़ें, जूम करते हैं, it comes to rest in the next 10 seconds with uniform deceleration, अगले 10 सेकंड्स में, तो हम यहाँ पर टाइम भी 10 सेकंड्स वाला यूज़ करेंगे, 5 सेकंड्स वाला तो ये नहीं यूज़ करेंगे ना हम। तो यहाँ पर आ जाएगा 10। अब minus forty over ten minus four metre per second square, ये क्या आ गई हमारे पास एक्सेलरेशन।
एक्सेलरेशन फाइंड आउट हो गई। अब दूसरी चीज़ क्या हमने यहाँ पर फाइंड करनी थी, the total distance travelled by the car. अब यानी कि उसी डायग्राम को मैं दोबारा बनाने की कोशिश करती हूँ। ये है गाड़ी, ठीक है। अच्छा, पहले पाँच सेकेंड्स एंड then अगले टेन सेकेंड्स। तो अब हम कैसे फाइंड करेंगे? पहले हम डिस्टेंस फाइंड करेंगे इन पाँच सेकेंड्स में। इन पाँच सेकेंड्स में कितना डिस्टेंस उसने किया कवर, एंड देन अगले दस सेकेंड्स में उसने कितना डिस्टेंस किया, एंड देन इन दोनों ये हो जाएगा एस वन और ये हो जाएगा एस टू। फिर हम क्या करेंगे, total distance S is equals to S one plus S two हमारे पास आ जाएगा यहाँ पर टोटल डिस्टेंस। पहले डिस्टेंस, पहले डिस्टेंस हमने फाइंड करना है फॉर फाइव सेकेंड्स और फिर हमने डिस्टेंस फाइंड करना है इन नेक्स्ट टेन सेकेंड्स, और फिर दोनों डिस्टेंस को हमने यहाँ पर कर देना है ऐड। अच्छा, अब यहाँ पर हम पहले करेंगे first five seconds, S one is equals to V I multiply by T. अब हमने यहाँ पर वी आई क्यों यूज़ किया, वी एफ भी कर सकते थे। वी आई यूज़ करने की वजह क्योंकि पहले पाँच सेकेंड्स में तो वेलोसिटी इनिशियल है ना, हमने ये फोर्टी मीटर पर सेकेंड क्या है, इनिशियल वेलोसिटी। पहले पाँच सेकेंड में इनिशियल वेलोसिटी है, तो हम यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, V I multiply by T. T five seconds obviously. S one is equals to forty multiply by five, S one आ जाएगा हमारे पास टू हंड्रेड मीटर। अब लास्ट टेन सेकेंड्स के लिए हम फाइंड करते हैं डिस्टेंस। ये हम फिर से अगेन यूज़ कर रहे हैं third equation of motion, that is two A S is equals to V F square minus V I square. अब वो एस वन था, ये एस टू है, तो हम यहाँ साथ लगा दिया हमने टू। एक्सेलरेशन है माइनस फोर। ये वाला फॉर्मूला हमने इसलिए यूज़ किया क्योंकि इसके अंदर एक्सेलरेशन भी है, तो इसलिए हमने यहाँ पर टू ए एस वाला यूज़ किया ताकि हम यहाँ पर एक्सेलरेशन को भी यूज़ कर सकें। माइनस फोर और साथ S two, V F square, V F हमारे पास ज़ीरो है एंड we आई हमारे पास फोर्टी है। ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो, फोर्टी का स्क्वायर आ जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड। अच्छा, यहाँ पे एक मिस्टेक है, यहाँ पे साइन आएगा साथ इसके माइनस का, ठीक है, क्योंकि ये माइनस वाला साइन है ना, यहाँ पर भी आएगा। और यहाँ पर इधर लेफ्ट साइड पर अगर आप देखें तो two multiply by minus four आ जाएगा minus eight S two is equals to minus sixteen hundred. S two इधर है, अब ये एट इधर जाके क्या हो जाएगा, उधर मल्टीप्लाई और इधर आके क्या हो जाएगा, divide. Minus sixteen hundred divided by minus eight. अब यहाँ पर क्या होना है, माइनस माइनस से कट हो गया, एट वन ज़ार एट टू ज़ार सिक्सटीन, एंड ये बाकी दो ज़ीरो जो हैं वो भी साथ साथ आ जाएंगे, दो ज़ीरोस। और फिर आंसर हमारे पास यहाँ पर क्या आ गया, S two is equals to two hundred metre. और फिर मैंने आपसे क्या कहा था कि हमने दोनों डिस्टेंसेस को क्या कर देना है ऐड, ताकि हमारे पास क्या आ जाए, टोटल डिस्टेंस। यहाँ पर उसने हमें क्या कहा फाइंड करने के लिए, the total distance travelled by the car.
टोटल डिस्टेंस यानी कि पहले पाँच सेकंड्स में कितना डिस्टेंस किए कवर और उसके बाद लास्ट टेन सेकंड्स में जितना डिस्टेंस उसने कवर किया, दोनों को क्या कर देना है? ऐड। एस वन था हमारे पास two hundred metre, S two क्या है? Two hundred metre, S is equals to S one plus S two, S is equals to four hundred metre. And again unit आपने लिखना नहीं भूलना। और जो टिप्स मैंने बताई थी numericals सॉल्व करने के लिए वो मैंने लास्ट lecture में बताई थी। अगर आपने वो lecture नहीं सुना तो इसके डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक गिवन है, वो वाला जाके ज़रूर सुनिएगा ताकि आपको वो टिप्स पता चल जाए numericals को ईजिली सॉल्व करने के लिए। ठीक है, अब हम स्टडी करेंगे numerical number 2.4। A tennis ball is hit vertically upward with a velocity of 30 meter per second. It takes 3 seconds to reach the highest point. Calculate the maximum height reached by the ball. How long it will take to return to ground. अब ये बहुत easy numerical है, सिंपल सा, ठीक है। थर्टी सेकेंड्स ज़रा आप वीडियो को बेशक पॉज कर लें और सोचें कि इसके अंदर क्या क्या गिवन है और हमने क्या क्या फाइंड करना है, ठीक है। जस्ट थर्टी सेकेंड्स के लिए पॉज करें एंड ज़रा सोचें क्योंकि बहुत easy numerical है, ठीक है। अपने ज़रा दिमाग को थोड़ा सा इस्तेमाल करें एंड सोचें that what is given in the question and what we have to find, ठीक है। चलें, आप लोगों ने <laughs> सोच लिया होगा, अब मैं आपको बता देती हूँ। A tennis ball is hit vertically upward with a velocity of 30 meter per second. अब देखें, यहाँ मैं आपको समझा देती हूँ। ये है एक बॉल, बॉल की शेप ही लग रही है, ठीक है, जो भी है। इसको थ्रो किया, क्या कह रहा है, tennis ball is hit vertically upward. किस डायरेक्शन में थ्रो किया है? अपवर्ड। अच्छा, अब यहाँ पे जब इसको ऊपर एक हाईएस्ट पॉइंट रीच करेगी बॉल, तो यहाँ पे कुछ सेकेंड्स के लिए, कुछ टाइम के लिए रुकेगी, तो यहाँ पे इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, ज़ीरो। अब with a velocity of thirty metre per second, अब इस बॉल को थ्रो किस वेलोसिटी से किया, किया गया है, थर्टी मीटर पर सेकेंड, तो ये क्या होगी इसकी initial velocity, thirty metre per second. It takes three seconds to reach the highest point. ये जो हाईएस्ट पॉइंट पे गई है, हम्म, कौन सा कलर ये वाला कर लेता है, इस पॉइंट पे जाने के लिए इसको टाइम कितना लगा है, ये यहाँ तक आने के लिए कितना टाइम लगा है इसको, थ्री सेकेंड्स। अब जब ये बॉल वा-, अब ज़रा सोचें, अगर ये बॉल जब वापस आएगी, ऑब्वियसली इसी हाइट से आएगी ना बॉल, और यहीं तक ही आएगी, ग्राउंड तक ही आएगी, जहाँ से हमने थ्रो किया उसी टाइम में आएगी। तो अब यहाँ पर टाइम कितना लगेगा, जाने के लिए तो थ्री सेकेंड्स लग रहे थे, वापस आने में क्या टाइम लगेगा? जाहिर सी बात है वापस भी उसी जगह टाइम, मतलब डिस्टेंस तो उतना ही है, जितना जाने के लिए था उतना ही आने के लिए डिस्टेंस है, तो टाइम भी एक जितना होगा। जब जाने के लिए डिस्टेंस जो टाइम है वो थ्री सेकेंड्स है, तो वापस आने के लिए टाइम भी कितना होगा, 3 सेकेंड्स, ठीक है। तो अगर हम यहाँ देखें टोटल टाइम बॉल ऊपर नीचे आने में, मतलब एक पूरा राउंड लेने में बॉल को कितना टाइम लगा है, तो हम दोनों को ऐड करेंगे, 3 सेकेंड्स को 3 सेकेंड्स दोनों को ऐड करेंगे। मतलब बॉल ऊपर जाने में टाइम लग रहा है 3 सेकेंड, नीचे आने में टाइम लग रहा है 3 सेकेंड, टोटल टाइम कितना हुआ 6 सेकेंड, दोनों को ऐड किया, ठीक है। अब ये वाला, ये पॉइंट ज़रा याद रखिएगा, ठीक है। और हम स्टार्ट करते हैं सब। अब देखते हैं यहाँ पर गिवन डाटा में क्या क्या लिखा हुआ है। Initial velocity is equals to 30 metre per second, ठीक हो गया, ये भी हमने देख लिया। Final velocity is equals to 0, ठीक हो गया। Time is equals to 3 second and g is equals to minus ten metre per second square. G का साइन यहाँ पर माइनस क्यों आया, सोचें। जी की, अ, डायरेक्शन क्या होती है, डाउनवर्ड्स, ठीक है। वो बो-, अ, चीज़ों को अपनी तरफ, बॉडीज़ को अपनी तरफ नीचे अट्रैक्ट करता है। और यहाँ बॉल हमने किस, अ, डायरेक्शन में थ्रो की है, अपवर्ड्स। ये डायरेक्शन थी हमारे पास बॉल की, ये डायरेक्शन थी हमारे पास जी की, दोनों एक दूसरे से ऑपोजिट हैं। तो यहाँ पे हमने साइन डायरेक्शन ऑपोजिट शो करने के लिए क्या पुट कर दिया है, माइनस सात, ठीक है। और ये ना, अ, जो आपको टॉपिक है फ्रीली फॉलिंग बॉडी, जो लास्ट टॉपिक है, उस पैराग्राफ के एंड पे लाइन लिखी हुई है, G is positive for, um, objects and bodies moving, uh, down and is negative for objects और बॉडीज मूविंग अप। ये लाइन अगर आपने वहाँ पर पढ़ी हो तो आपको समझ आ गया होगा कि यहाँ, यहाँ पर हमने जी के साथ माइनस साइन क्यों यूज़ किया, ठीक है, हो गया। Find total time T and distance, so यहाँ height H, calculate the maximum height, यानी कि एच मतलब डिस्टेंस ही हो गया ना। How long it will take to return to ground, time T. अच्छा, यहाँ पे हमने फॉर्मूला यूज़ किया है two G H is equals to V F square minus V I square. ये फॉर्मूला कहाँ से आ गया, ये मैं आपको दिखा देती हूँ। ये आपका जो टॉपिक है ना वही वाला फ्रीली फॉलिंग बॉडीज़, उसी पेज के ऊपर ये बॉक्स साइड पे दिया हुआ है, जिसके अंदर उन्होंने जो तीनों इक्वेशंस ऑफ मोशन है उसको इन टर्म्स ऑफ ग्रेविटी यहाँ पर लिखा हुआ है। एक्सेलरेशन की जगह जी यूज़ कर दिया और एस की जगह उन्होंने यूज़ कर दिया है एच, ठीक है। और इसके अलावा उन्होंने और कोई चेंज नहीं किया इसमें। ए की जगह जी पुट कर दिया है और एस की जगह एच पुट कर दिया, ठीक है। वापस आते हैं अपने numerical पे। फॉर्मूला मैंने आपको दिखा दिया ताकि आपको पता चल जाए हमने कहाँ पे, अ, स्टडी किया, ठीक है। और ये मैंने आपको टिप्स बताए थे लास्ट lecture में, तो अगर आपने वो वाला नहीं लिया ना तो वाला lecture ले लें ताकि आपको numerical सॉल्व करने में आसानी हो। Two G H is equals to V F square minus V I square, G की value given minus ten, H find करना है, V F square, V F हमारे पास ज़ीरो, वी आई की वैल्यू थर्टी।
Two minus ten are minus twenty h is equals to zero square square zero and thirty का स्क्वायर आ जाएगा हमारे पास नाइन हंड्रेड। ट्वेंटी इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके क्या हो जाएगा, ऑब्वियसली डिवाइड। एच इधर रह गया, माइनस नाइन हंड्रेड के नीचे डिवाइड कर दिया माइनस ट्वेंटी, माइनस माइनस से कट हो जाएगा एंड ट्वेंटी, फोर्टी फाइव से नाइन हंड्रेड होगा। हाँ देख लेते हैं, ओ वाओ सही कैलकुलेशन है। एच हमारे पास आ गया फोर्टी फाइव मीटर। मीटर जो यूनिट है ना वो लाजमी लिखना है, यूनिट ही लिखेंगे तो मार्क्स कट जाएंगे। Total time is equals to time to reach at maximum height plus time to reach ground from height. अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में जब ये समझा रही थी तो मैंने आपको कहा था याद रखिएगा वो पॉइंट। वो पॉइंट क्या था कि बॉल ऊपर जाने में टाइम लग रहा है थ्री सेकेंड्स, नीचे आने में टाइम लग रहा है थ्री सेकेंड्स, तो टोटल टाइम कितना होगा इन दोनों को ऐड कर देंगे। इसी को हमने लिख दिया है इंग्लिश में, सिंपल इंतहाई easy इंग्लिश, ठीक है। Time to reach at maximum height, ये मैक्सिमम हाइट के ऊपर जाने के लिए टाइम थ्री सेकेंड प्लस ये वाला पढ़ी time to reach ground from ground from height, ये हाइट थी, इस हाइट से नीचे आने में ग्राउंड में आने तक जितना टाइम वो भी था थ्री सेकेंड्स, तो टोटल टाइम कितना हो गया three plus three is equals to six seconds. तो टोटल टाइम आ गया हमारे पास सिक्स सेकेंड्स एंड ये numerical हो गया सॉल्व। एंड नाउ अब हम स्टडी कर रहे हैं 2.8 numerical. अच्छा ये भी बिल्कुल उसी की तरह है, 2.4 की तरह, बिल्कुल उसी की तरह, ठीक है, इंतहाई easy. A cricket ball is hit vertically upwards, वही बात हो गई, जब वर्टिकली अपवर्ड है तो फाइनल वेलोसिटी कितनी हुई zero, and return to ground six seconds later. अच्छा अब ज़रा यहाँ पे देखें बॉल, अब हमें यहाँ पर कौन सा टाइम बता रहा है, ऊपर जाने का, नीचे आने का या टोटल? ज़रा गौर करें। उसने लाइन यूज़ किया रिटर्न्स, रिटर्न्स टू ग्राउंड, यानी कि ग्राउंड पे कब आएगा, जब थ्रो करेंगे, तो ये कितना, कौन सा टाइम बता रहे हैं हमें, टोटल टाइम बता रहे हैं हमें। और हमने यहाँ पे टाइम कौन सा यूज़ करना है, एक साइड के लिए कितना टाइम यूज़ करना है। तो अगर हमारे पास टोटल टाइम गिवन है तो हम उसका एक साइड का टाइम यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दोनों का टाइम इक्वल है, ठीक है। टोटल टाइम हमारे पास सिक्स, सिक्स को हाफ कर दें, थ्री प्लस थ्री, यानी कि एक साइड का टाइम कितना आएगा हमारे पास यहाँ पर थ्री सेकेंड। तो ये वाला टाइम हमने यूज़ करना है फॉर्मूला में, ठीक है।
मैक अच्छा calculate maximum height reached by the ball and initial velocity of the ball. Final velocity तो हमें यहाँ पर पता चल गई ना, जब वो वर्टिकली अपवर्ड्स कहने थ्रो किया है तो यहाँ जब इस हाइट पे पहुँचेगा, इस हाइट पे, तो फाइनल वेलोसिटी तो ऑब्वियसली क्या हो जाएगी, ज़ीरो। तो हमने फाइंड क्या करना है, इनिशियल वेलोसिटी और इसकी जो ये हाइट, ठीक है। Given data V F is equals to zero, ठीक हो गया। Total time, time to reach at maximum height plus time to reach ground, वही फॉर्मूला जो भी हमने 2.4 numerical में यूज़ किया। Total time 6 is equals to 3 plus 3, वही जो भी मैंने आपको समझा दिया सारा, ठीक है ना। टी टाइम हमारे पास आ जाएगा 3 सेकेंड, और ये कौन सा टाइम है, time to reach at maximum height. हम सिर्फ इस एक साइड का टाइम ले रहे हैं, दोनों को टोटल टाइम नहीं हमने यहाँ पे यूज़ किया। और जी आ गया माइनस टेन माइनस साइन, मैंने भी आपको 2.4 numerical में एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि ये माइनस साइन यहाँ पर क्यों आया, क्योंकि उसकी डायरेक्शन ऑपोजिट है बॉल की ग्रेविटी से। फाइंड क्या करना है, डिस्टेंस एस यानी कि हाइट और वी आई। अब वो जो मैंने आपको बॉक्स अभी शो किया था ना, जिसके अंदर तीनों equations in terms of gravity use की, की गई थी, दोनों फॉर्मूलाज हमने यहाँ पर वो यूज़ किए हैं, ठीक है। V F is equals to V I plus G T, V F zero, V I find करना है, जी की वैल्यू माइनस टेन, टी की वैल्यू थ्री, थ्री टेन से माइनस थर्टी, माइनस थर्टी इधर आ जाएगा, वी आई को उधर ले जाएंगे तो आ जाएगा माइनस वी आई, उधर वी आई प्लस कहना तो जब इक्वल्स टू की दूसरी साइड पे जाएगा तो उसका साइन चेंज हो जाएगा, माइनस वी आई आ जाएगा। अब यहाँ पे आएगा V I is equals to thirty metre per second, ठीक है, माइनस माइनस से कट हो जाना है, वो आ गया उसकी इनिशियल वेलोसिटी। अब यहाँ पे फाइंड करना है एच, इसके लिए हम यूज़ करेंगे third equation, two G H is equals to V F square minus V I square, two multiply by minus ten multiply by H is equals to zero square minus thirty square, minus twenty multiply by H is equals to minus nine hundred, nine hundred thirty का स्क्वायर लेंगे तो नाइन हंड्रेड आ जाएगा और माइनस टेन वैसे का वैसे हम यहाँ पर पुट कर रहे हैं। अच्छा, इधर ट्वेंटी क्या हो रहा है, माइनस ट्वेंटी सॉरी क्या हो रहा है इधर मल्टीप्लाई, उधर जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, माइनस माइनस से कट, एंड ये पिछले numerical में भी हमने एग्जैक्ट यही कैलकुलेशन की है, ट्वेंटी फोर्टी फाइव ज़ार नाइन हंड्रेड। तो यहाँ पर भी हाइट क्या आ गई हमारे पास 45 मीटर। ये था आपका इंतहाई easy numerical, बिल्कुल इंतहा के easy numericals हैं ये सारे। बस आपको जो अ, मैंने टिप्स बताए ना उनको ज़रा गौर कर लीजिएगा तो आपको numericals इंतहा के easy लगने हैं। ठीक हो गया। सो my dear students, अगर आपको आज के, आज का टॉपिक अच्छा लगा है, समझ आया है अच्छे तरीके से, तो चा-, वीडियो को लाइक करें, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें एंड वीडियो को अपने फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि वो भी um, इतने easy तरीके से numericals को समझ सकें। ठीक हो गया। एंड अगर आपने मेरा पिछला lecture नहीं लिया जिसके अंदर मैंने numerical number 2.1, 2.2 एंड 2.3 समझाया था, तो इसकी डिस्क्रिप्शन में ना, इस lecture की डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ इस वीडियो का लिंक, आप उस lecture को भी जाके ज़रूर समझें। उसके अंदर मैंने टिप्स बताए हैं, बताए हुए हैं numericals को इजीली सॉल्व करने के। ठीक है, so this was the lecture, thank you.